नमस्कार दोस्तों, मैं रेखा पंवार PSSM ब्लेसिंग परिवार ऑडियो टीम डेराबसी से बोल रही हूँ। दोस्तों, पिछले ऑडियो में हमने आनंद के अभ्यास के बारे में जाना कि उसे कैसे करना चाहिए और किन नियमों के साथ करना चाहिए। उसी को आगे बढ़ाते हुए हम ऑडियो नंबर 11 की शुरुआत करते हैं। प्राचीन लोगों ने खजाने को एक ऐसा कुआँ कहा है जिसमें आप अपना आनंद डालते हैं और वह आपके, आपकी नज़रों से ओझल हो जाता है। इस आनंद को बाहर निकालकर उपयोग करना चाहिए। जब आप यह अभ्यास सही तरीके से करेंगे, आप उन सभी ब्लेसिंग्स के साक्षी बन जाएँगे जिसकी जानकारी पिछले पन्नों पर दी गई है। याद रखिए, आनंद को शारीरिक, भावनात्मक, मानसिक और आध्यात्मिक रूप से एक साथ या अलग-अलग भी अनुभव किया जा सकता है। आनंद को शारीरिक, भावनात्मक, मानसिक और आध्यात्मिक रूप से महसूस किया जाना चाहिए। पहले आपको आनंद की अनुभूति के स्तरों के बीच फैसला करने में परेशानी होगी, पर धीरे-धीरे आप यह देख पाएँगे कि आनंद को विभिन्न स्तरों पर अनुभव करने में अंतर है। अक्सर हम आनंद के बारे में यह सोचते हैं कि जैसे वह अनुभूति या भावना हो। सच्चाई ये है कि आनंद एक पदार्थ है, एक विद्युत और तेजस्वी पदार्थ, जिसे भविष्य में मापना संभव होगा, जब हमें अपनी मूर्खता से ऊपर उठने का समय मिलेगा। आनंद नाड़ी प्रणाली, मांसपेशियों, हड्डियों और रक्त धारा से बहता है, जैसे तारों के माध्यम से बिजली प्रवाहित होती है। आनंद प्रकाश, गर्मी और ठंडक देता है और बड़ी योजनाओं को काम में लाता है, जैसे कि बिजली प्रकाश, गर्मी और बड़ी फैक्ट्रियों को चलाती है। आपके अभ्यास में याद रखिए कि आनंद एक पदार्थ है, एक तेजस्वी ऊर्जा का बहाव है और याद रखें कि आपके मूल से प्रसारित होता है। एक दिन एक जवान लड़का मेरे ऑफिस में आँखों में आँसू लिए आया और उसने कहा, कृपया मेरी मदद कीजिए। यह मेरे और मेरे परिवार के लिए बहुत ही शर्मनाक है कि जब पुलिस ने मुझे नशे की हालत में पकड़ा। मैं सच में शराब, मरीजुआना और अन्य ड्रग्स को त्यागना चाहता हूँ, पर मेरे पास कोई इच्छा शक्ति नहीं है। मैंने उसे यह सलाह दी कि वह पेशेवर लोगों के पास मदद के लिए जाए, पर वह बार-बार मेरे पास ही वापस आता रहा, यह बोलकर कि मैं जानता हूँ आप मुझे ठीक कर सकते हैं। उसे देखने के बाद और उसके बारे में सोचने के बाद मुझे अचानक से यह समझ आया कि वह अपने जीवन में आनंद को खोजने की कोशिश कर रहा है। वह ये सोचता था कि शराब, मरीजुआना और ड्रग्स उसे आनंद की तरफ ले जाएँगे। आनंद उसका छुपा हुआ मकसद और छुपा हुआ लक्ष्य था।
तुरंत ही मैंने उसे बुलाया और कहा कि मैं उसकी मदद कर सकता हूँ, अगर वह रोज़ सात दिनों के लिए मेरे पास दो घंटे के लिए आए। वह आने के लिए मान गया। जो मैंने किया वह बहुत ही आसान था। मैंने उसे आराम से बिठाया, उसकी कल्पना में उसके बचपन की ओर लौटने के लिए कहा और उन स्थितियों या आनंद के पलों को ढूँढने के लिए कहा। मैंने बार बार उसे उन आनंद के पलों को फिर से अनुभव कराया। यह उसने तब तक किया जब तक उसकी चेतना में सारी घटनाएँ स्पष्ट, पूर्ण और वास्तविक हो गई थी। अभ्यास को दस दिनों तक करने के बाद उस लड़के में बदलाव दिखने शुरू हो गए। वह अपने विकारों के नियंत्रण से मुक्त था और आनंद और शांति का संचार करने लगा। उसके बाद मैंने कभी भी उसे शराब, मरीजुआना या कोई अन्य ड्रग्स का सेवन करते हुए नहीं देखा। एक बार जब मैंने उससे पूछा उसका हालचाल कैसा है, उसने उत्तर दिया, मैं गलत जगह पर आनंद को खोज रहा था, पर अब मुझे यह मिल गया है। मुझे अपने आप को खुश रखने के लिए बनावटी चीज़ों की ज़रूरत नहीं है। मैं पहले से ही खुश हूँ। जब ज़्यादातर लोग वास्तविक आनंद को उनके हृदय में खोजते हैं, वह उन सभी बनावटी चीज़ों को त्याग देते हैं जो उन्हें दुखी बनाती हो। लोग परमानंद, आनंद और समय के साथ होने की आकांक्षा रखते हैं। आनंद के अनुभवों को ढूंढना और उसे चेतना के वर्तमान स्तर की ऊपरी सतह तक लाना, यह लोगों को पर्याप्त आनंद और पर्याप्त ताकत देता है जो बनावटी चीज़ों में नहीं फंसते। आनंद को देने का प्रयास करें और आप लोगों को बचाएँगे। क्राइस्ट ने कहा, मैं अपना आनंद तुम्हें देता हूँ। ज़्यादातर लोग ड्रग्स का उपयोग करते हैं या विभिन्न विकारों में पड़ जाते हैं क्योंकि वह दुखी हैं, क्योंकि वह अपने माता पिता से नाराज़ हैं, क्योंकि उनकी दृष्टि और प्रयास नष्ट हो गए हैं या इसलिए क्योंकि वह कोई भविष्य नहीं देखते और अपने लिए कोई आशा नहीं रखते। आनंद उनके दिल के खालीपन को भर देगा। वह उन्हें अपने जीवन में आनंद से भरे हुए पल बनाने देगा। आनंद के उपयोग का अभ्यास रोज़ करना चाहिए। आनंद में रहें और फिर आनंद की धारा को अपने बच्चों को हर सुबह और रात में संचारित करें। आनंद की धारा को उस भोजन में भेजें जिसे आपने बनाया है, उन चीज़ों को जो आप इस्तेमाल करते हैं, उस पानी को जिसे आप पीते हैं, उस ऑफिस को, उन सभी लोगों को। आनंद को उन सभी चीज़ों में प्रसारित होने दें जिसे आप छूते हैं।
अपने पाठ को पढ़ने से पहले आनंद को अनुभव करें। सुबह के समय दरवाज़ा खोलने से पहले आनंद को अनुभव करें। अपनी गाड़ी का इग्निशन चालू करने से पहले आनंद को अनुभव करें। किसी भी चीज़ को शुरू या ख़त्म आनंद के अनुभव से पहले ना करें। आनंद से भरे लोग ईश्वर की आत्मा के वाहक और वितरक होते हैं। लोग पूछते हैं, क्या कोई आनंद को पिछले जन्मों से लेकर आ सकता है? असलियत में कोई भी पिछला या अगला जीवन नहीं होता। सिर्फ एक ही जीवन है और एक ही इकाई होती है जो एक ही जीवन जी रहे हैं। उनके लिए जो एक ही जीवन जी रहे हैं, कोई समय या जगह नहीं होती। वह केवल एक प्रकाश की किरण है जिस पर अनेक मोती हैं। आनंद प्रकाश की किरण है जो हर मोती को जीवन और सुंदरता दे रहा है। जैसे कि प्रकाश की किरण एक इकाई है, वैसे ही मोती है जो समय में अलग है लेकिन मूल में एक है, जिसमें हर अगला मोती पिछला मोती का नतीजा है। हर मोती की भविष्य की स्थिति एक ऐसे संबंध का नतीजा है जो प्रकाश की किरण और मोती के बीच है। आनंद मोतियों और प्रकाश की किरण के बीच का संपर्क है। जितना ज़्यादा संपर्क गहरा होगा, उतना ही बड़ा आनंद होगा। यह सारे अभ्यास एक प्रयास है जो इन मोतियों में से आनंद को बहने देंगे और इस तरह मोतियों को जीवित किरण के साथ महान सामंजस्य में लाएँगे। इस समय पर एक व्यक्ति की चेतना उसके मोतियों से पहचानी जाती है, इसलिए उसके लिए बहुत सारे मोती होते हैं। जब वह अपनी चेतना को प्रकाश की किरण के साथ पहचान लेता है, उसे एहसास होता है कि कई मोतियों में से एक जीवन जिया जाता है और वह खुद है। इस ऑडियो में इतना ही दोस्तों। अगले ऑडियो में हम आनंद के और अभ्यास के बारे में जानेंगे कि उन्हें कैसे करना है। धन्यवाद।